Hello guys, welcome back to Automotive Aspects. मैं आपका फ्रेंड किशन मिश्रा और आज मैं लेके आ गया हूं आपके लिए newly launch Kia Seltos facelift 2023 HTK plus imt variant petrol में। सो गाइस, ज़्यादातर कुछ स्पेक्स पे तो इस गाड़ी में आपको मिल जाता है 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज इंजन अब मिलता है इसमें आपको, जो कि प्रोड्यूस करता है 158 bhp का पावर और 253 न्यूटन मीटर का टॉर्क, जो कि काफ़ी अच्छा कर दिया गया है पहले से। फटाफट से आ जाते हैं, बताता हूँ आपको क्या क्या मिल जाता है इस गाड़ी में फ्रंट में। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ से। तो यहाँ आपको डीआरएल का सेटअप मिल जाता है, न्यू डीआरएल जो है, न्यू शेप डीआरएल मिल जाता है। इसमें कंप्लीट नहीं, बस आपको हाफ डीआरएल मिलता है। यहाँ पे आपको सिल्वर की गार्निशिंग मिल जाती है बस। अब चलता हूँ इधर, आपको फ्रंट का लुक्स इस गाड़ी का दिखा देता हूँ। तो आप देखिए कुछ ऐसी लगती है फ्रंट से गाड़ी, नो डाउट अच्छी लगती है। ये बीच के रेंज का वेरिएंट है, पर ये भी काफ़ी अच्छा लगता है देखने में, आप देख सकते हैं। यहाँ की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको हेलोजन में हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, हाई बीम लो बीम सब आपको इसी में मिलता है। यहाँ की बात कर लें तो आपको फॉग लाइट मिल जाती है, ये भी आपको हेलोजन में मिलता है, बस इसको चेंज कर दिया गया है पहले से, बस ये पर हेलोजन में मिलता है अभी भी आपको। यहाँ की बात कर लेते हैं अब तो इधर आप देख सकते हैं इसमें आपको मैट में मिलता है ग्रिल, इसमें कोई भी पियानो ब्लैक का यूज़ नहीं किया गया, इसके ऊपर वाले वेरिएंट से मिलता है आपको पियानो ब्लैक में। और इधर आपको पूरी सिल्वर की गार्निशिंग मिल जाती है, कोई भी क्रोम नहीं मिलता तो आपको इस वाले मॉडल में। यहाँ पे बस आपको सिल्वर गार्निशिंग, इवन आपको स्किड प्लेट भी पूरा सिल्वर में मिलता है। इधर से दिखा दूँ तो इधर भी आपको सेम वही डीआरएल एंड हेडलैम्प्स का सेटअप मिल जाता है। और लुक के वाइज बात देखें तो काफ़ी अच्छी लगती है गाड़ी, काफ़ी ब्रॉड है, अच्छी लगती है नो डाउट। यहाँ पे बात करें तो पहले यहाँ पे imt की बैजिंग आती है जो अब यहाँ पे नहीं मिलती है। नीचे की बात कर लेते हैं तो आपको सिक्सटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं इसमें, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। ये वाला भी मस्कुलर लुक देता है गाड़ी को, मेरे को पर्सनली ज़्यादा ये वाला पसंद है। इधर की बात करें तो आपको बॉडी कलर्ड ओआरवीएम मिल जाता है, साथ साथ इसमें आपको इंडिकेटर इधर ही मिल जाता है। बात कर लें साइड की तो साइड से कुछ ऐसी लगती है गाड़ी, काफ़ी अच्छी लगती है। सिक्सटीन इंचेस के आपको अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं जो मैं बता चुका हूँ आपको। फ्रंट और बैक अब दोनों में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाता है, ये नई चीज़ है, पहले आपको सिर्फ फ्रंट में मिलता था। आ जाते हैं इधर की साइड, तो यहाँ पे आपको दिखा दूँ, आपको ये बॉडी कलर ही मिलता है, इसमें आपको क्रोम की गार्निशिंग इस वाले मॉडल में नहीं मिलती। सब ये सब आपको डोर हैंडल सारे आ, मिलते हैं बॉडी कलर ही। इधर आपको फिफ्टी लीटर्स का फ्यूल टैंक मिल जाता है जो कि पेट्रोल में है। ऊपर की बात कर लेते हैं तो इधर आपको ये ब्लैक और ग्रे कलर के रूफ रेल्स मिल जाते हैं। इसमें आपको पियानो ब्लैक फिनिश में नहीं मिलता है, ये इस नीचे का मॉडल था, इसमें आपको ब्लैक और ग्रे में मिलता है। ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना में बॉडी कलर मिलता है। और बैक से देख सकते हैं कुछ ऐसी लगती है, स्पॉयलर्स नहीं मिलता, बट आपको यहाँ पे कनेक्टेड का जैसा दिखने वाला टेल लैम्प्स मिल जाता है। और इसमें लेकिन आपको एलईडी का सेटअप नहीं मिलता, सारा आपको हेलोजन का सेटअप मिलता है। बस देखने में लगेगा कि एलईडी का सेटअप है, बट आपको कनेक्टेड वाला वो ऊपर के मॉडल का फील दे सकता है, बट रात में आपको पता चलेगा कि ये सिर्फ हेलोजन में जलता है ये सारा पार्ट। इधर ये वाला पार्ट भी आपको हेलोजन में मिलता है और साथ ही साथ इंडिकेटर भी आपको हेलोजन में मिलता है। इसमें एलईडी का कहीं भी सेटअप यूज़ नहीं किया गया है, जैसा मैं आपको बता चुका हूँ। इधर की बात कर लेते हैं नीचे के साइड, तो यहाँ पे आपको टी जी डी आई के बैजिंग मिल जाती है और इधर आपको सेल्टॉस की बैजिंग का मिल जाता है।
और यहाँ पे नीचे आपको मिल जाते हैं रिफ्लेक्टर्स और साथ ही साथ रिवर्स लाइट जो पहले ऊपर आती थी, अब आपको यहाँ पे नीचे दोनों साइड मिल जाते हैं। इसके रिफ्लेक्टर्स के जस्ट ऊपर आपको रिवर्स लाइट मिल जाते हैं, क्योंकि ऊपर आपको अब कनेक्टेड मिल जाता है। नीचे आपको स्किड प्लेट पूरी सिल्वर की गार्निशिंग मिल जाती है। अब चलते हैं फटाफट से बूट स्पेस में, बूट की बात कर लेते हैं। आपको फटाक से ओपन करके दिखाता हूँ। तो बूट कुछ ऐसा मिल जाता है। आपको फटाक से पहले इसको हटा दिया जाए क्योंकि प्रॉब्लम होगा दिखाने में, आपको ढंग से दिखाता हूँ बूट स्पेस। तो बूट स्पेस कुछ ऐसा मिल जाता है इस गाड़ी में। 433 लीटर का बूट स्पेस मिलता है, काफ़ी अच्छा बूट स्पेस है जो कि पहले की तरह सिमिलर है। इधर आपको मिल जाता है हेलोजन में बूट लैंप और यहाँ पे आपको मिल जाता है कुछ सामान वामान टांगने के लिए। और इधर की बात कर लेते हैं तो आपको यहाँ पे टूल किट मिल जाता है इस गाड़ी में इधर साइड। और इसके नीचे आपको मिल जाता है स्टेपनी व्हील जो कि आपको आर सिक्सटीन सेम साइज़ का मिल जाता है। जितने का आपको अलॉय व्हील्स मिलता है उसी उसी साइज़ का आपको इसमें स्टेपनी व्हील भी मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। इधर पार्सल ट्रे मिल जाता है जो कि पहले की तरह सिमिलर है, क्वालिटी काफ़ी अच्छी रहती है। फिट एंड फिनिश की कोई प्रॉब्लम नहीं होती गाड़ी में, किया की गाड़ियों में कभी भी इन सब चीज़ों का प्रॉब्लम नहीं होता, काफ़ी अच्छी रहती है। अब चलते हैं फटाफट से बात कर लेते हैं इंटीरियर में कि इंटीरियर कैसा है इस गाड़ी का। उससे पहले आपको कीज़ दिखा दूँ तो कीज़ इसमें आपको वही मिल जाता है जो कि नए मॉडल में मिलता है, आपको वही वाले कीज़ मिलते हैं और काफ़ी अच्छी लगती है इसकी कीज़। इधर की बात कर लें तो आपको इधर भी आपको बॉडी कलर मिलता है, कहीं भी क्रोम की गार्निशिंग नहीं, बट इसमें आपको कीलेस एंट्री का ऑप्शन मिल जाता है। फटाफट से इसको कर लेते हैं ओपन और आपको दिखा दूँ ड्राइवर साइड वाला डोर से स्टार्ट करते हैं, उससे पहले पहले कीज़ रख दें हम। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऐसा ड्राइवर साइड वाला डोर मिलता है, पूरा आपको यहाँ पे बहुत ही क्लासी सा इंटीरियर मिलता है। हार्ड प्लास्टिक का यूज़ है बट अच्छी हार्ड प्लास्टिक का यूज़ किया जाता है। यहाँ पे आपको लगता है देखने में सॉफ्ट टच, बट ये वाला पार्ट भी आपको हार्ड प्लास्टिक में मिलता है इस गाड़ी में। बात कर लें यहाँ की तो यहाँ पे आपको electrically adjustable and foldable ORVM का बटन मिल जाता है। आप देख सकते हैं इसमें आपको फोल्डेबल मिलता है इस गाड़ी में। यहाँ पे आपको मिल जाता है लॉक अनलॉक का बटन और यहाँ पे चार पावर विंडो मिल जाता है, जिसमें आपको ड्राइवर साइड वाला ही वन टच मिलता है। इसके ऊपर के मॉडल में आपको चारों वन टच मिलता है। यहाँ आपको चाइल्ड लॉक और यहाँ पे कुछ स्पेस रखने के मिल जाते हैं। इधर की बात करें तो आपको स्पीकर मिल जाता है, इसमें आपको बोस के स्पीकर्स नहीं मिलते हैं, इसके एस टी एक्स प्लस से आपको बोस के स्पीकर्स मिलना शुरू होता है। यहाँ पे आपको बॉटल होल्डर मिलता है जिसका स्पेस काफ़ी अच्छा है। नो डाउट काफ़ी स्पेस के मामले में कभी भी इस गाड़ी के इशू नहीं आता, चाहे सामान रखने के चाहे बैठने के। इंटीरियर काफ़ी अच्छा मिल जाता है, आप देख सकते हैं बहुत क्लासी सा इंटीरियर इस गाड़ी में आपको मिल जाता है। इधर आपकी बात कर ले तो पहले सीट आपको दिखा दूँ तो इसमें आपको फैब्रिक के सीट्स मिल जाते हैं ब्लैक कलर में, जो कि पहले बीच में आते थे, अब ये सब चीज़ें इसमें ब्लैक कलर में आने लगी है। मैनुअली एडजस्टेबल मिलता है इसमें आपको, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल सीट्स नहीं मिलते हैं, इसमें मैनुअली मिलता है आपको। अब फटाफट से चलते हैं अंदर की ओर बैठते हैं, आपको बताए तो पहले कीज़ उठा ले, अब बैठ के अंदर आपको बताता हूँ कि गाड़ी में क्या क्या है और सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो उससे पहले आप फटाक से इसको कर लेते हैं बंद। अगर मैं इसके इंटीरियर फटाफट से आपको दिखा दूँ कैसा आपको ड्राइवर साइड पे बैठ के व्यू मिल जाता है, तो आप देख सकते हैं कुछ ऐसा व्यू मिलता है ड्राइवर साइड पे। काफ़ी अच्छा इंटीरियर, बहुत क्लासी इंटीरियर मिल जाता है इस गाड़ी में आपको। बात कर लें तो स्टीयरिंग की, तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो स्टीयरिंग में आपको कोई भी लेदर के स्टिचेस नहीं मिलते, इसके ऊपर वाले मतलब मॉडल्स में मिलते हैं। इस वाले मॉडल में आपको नॉर्मल सा स्टीयरिंग मिलता है, बट काफ़ी क्लासी लगता है, काफ़ी प्रीमियम देता है ये वाला। इसका भी टच काफ़ी अच्छा और काफ़ी अच्छा फील मिल जाता है। यहाँ की बात करें तो आपको सारे स्टीयरिंग कंट्रोल्स मिल जाता है, voice command, telephonic controls and all, modes and all के। यहाँ पे आपको मिल जाता है इसमें क्रूज कंट्रोल एंड ऑल के फीचर्स यहाँ पे ओके और कैंसिल एंड ऑल करने के लिए। यहाँ पे आपको किया की बैजिंग के साथ हॉर्न मिल जाता है और यहाँ पे आपको पूरा सिल्वर की गार्निशिंग। स्टीयरिंग में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, पहले की तरह ही मिलता है। यहाँ की बात करें तो नया है कि एमआईडी आपको पूरा डिजिटल मिल जाता है, टेन पॉइंट टू फाइव इंच का आपको एमआईडी मिल जाता है पूरा डिजिटल में hundred percent digital M जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ पे आपको पूरे स्पीडोमीटर और आरपीएम मीटर सब कुछ यहाँ पे डिजिटल में मिल जाता है। टीपीएमएस एंड ऑल सब कुछ इस गाड़ी में मिल जाता है। और आपको एक चीज़ दिखा दूँ कि यहाँ पे आपको इस वाले मॉडल में एट इंच का इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिलता है। बाकी में आपको ten point two five inches के टॉप वाले पे सारे पे मतलब टॉप वाले मॉडल्स में आपको टेन पॉइंट टू फाइव के कनेक्टेड आपको यहाँ पे लगता है एकदम। बट वहाँ पे थोड़ा सा रहता है, पर पियानो ब्लैक का टच तो पता नहीं चलता। But ten point two five inches के आपको दो डिस्प्ले मिलते हैं। बट इस वाले मॉडल में आपको एट इंच का इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिलता है, जो कि इसमें भी आपको एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले वायरलेसली कनेक्ट हो जाता है। बात कर लें तो यहाँ पे भी हल्का सा टिल्ट मिल जाता है, आप देख सकते हैं इस वाले में भी, और काफ़ी पतला कर दिया गया है। पहले ये बहुत ऊंचा हुआ करता था, बट यहाँ पे अब छोटा कर दिया गया है। ये आपको पूरा पियानो ब्लैक के फिनिश में टच में मिल जाता है। यहाँ पे आपको एट इंच का इंफोटेनमेंट स्क्रीन मिलता है, यहाँ पे उसके सारे मास्टर कंट्रोल्स मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको वो एफएम के ट्यून करने के लिए आगे पीछे, और यहाँ पे आपको वॉल्यूम कंट्रोल्स मिल जाते हैं। बात कर लें यहाँ की तो एसी वेंट्स पूरा चेंज कर दिया गया है इस गाड़ी का पहले वाले मॉडल से। एसी वेंट्स आपको सारे गाड़ी में एक ही जैसे मिलते हैं, एक, दो, तीन और चार चार एसी वेंट्स आपको इस गाड़ी में मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको हज़ार लैम्प मिल जाता है। यहाँ आपको पहले की तरह इस वाले मॉडल में एसी यूनिट मिलता है। इस वाले मॉडल में आपको एसी यूनिट नए वाले मतलब टॉप मॉडल में जैसे न्यू वाले सेल्टॉस के facelift में मिलता है वैसा नहीं मिलता है, इसमें पहले की तरह ही मिलता है। बट इसमें भी आपको auto automatic climate control AC मिल जाती है। इधर चलते हैं तो यहाँ पे आपको ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है, यहाँ पे आपको टाइप ए चार्जर मिल जाता है और यहाँ पे एक टाइप सी फास्ट चार्जर मिल जाता है जो कि नया है। पहले यहाँ पे भी टाइप ए चार्जर हुआ करता था। यहाँ पे आपको कुछ स्पेस रखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पे भी आपको थोड़ा स्पेस रखने के लिए मिल जाता है। इस वाले मॉडल में आपको वायरलेस चार्जर एंड ऑल नहीं मिलता। बात कर लेते हैं तो ये आपको imt ट्रांसमिशन मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको सिक्स स्पीड imt ट्रांसमिशन का गियर बॉक्स मिल जाता है। यहाँ पे लेदर के साथ पूरा आपको यहाँ पे पियानो ब्लैक फिनिश का टच मिलता है जो कि काफ़ी क्लासी लगता है। ये वाला पार्ट पहले सिल्वर की गार्निशिंग में आता था, पर इसको भी डिक्रोम कर दिया गया है। ये भी काफ़ी अच्छा चेंज लग रहा है। पूरी गाड़ी को मतलब काफ़ी ब्लैक का फील दिया गया है। पहले ये सब चीज़ें आपको बीच कलर में मिलते थे, ये ये और ये वाले पार्ट आपको बीच कलर में मिलते थे। ये सारी चीज़ें चेंज कर दी गई है इस गाड़ी की। अब नई चीज़ ये है इसमें कि यहाँ पे आपको फ्रंट की पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं जो कि पहले नहीं मिलता था। यहाँ पे आपको फ्रंट पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं इस गाड़ी में। आपको दिखा दूँ imt ट्रांसमिशन का नीचे आपको यहाँ पे बस आपको ब्रेक्स और एक्सीलेटर मिलता है। यहाँ पे कोई भी क्लच नहीं मिलता है इस गाड़ी में। यहाँ पे बस आपको डेड पैडल रखने के लिए मिल जाता है। अब चलते हैं इधर की ओर, तो आपको इधर दिखा दूँ सीट की बात कर लेते हैं। तो सीट आपको पूरा फैब्रिक में मिल जाता है ब्लैक कलर की। पहले ये भी आपको बीच कलर में मिलता था जो कि काफ़ी अच्छा लगता था, बट अभी पूरा ब्लैकआउट भी अच्छा लग रहा है, मतलब काफ़ी क्लासी लग रहा है। सीट की बात करें तो फ्रंट में आपको दो एडजस्टेबल सीट्स मिल जाते हैं। और नई चीज़ ये है इस गाड़ी में कि यहाँ पे अब आपको बड़ा सा पैनोरामिक सनरूफ मिल जाता है इस वाले मॉडल में भी। ये एक ऐसा वेरिएंट है जिससे आपको सनरूफ स्टार्ट होता है, तो आप देख सकते हैं इस वाले वेरिएंट सेल्टॉस के इसी वाले वेरिएंट से सनरूफ स्टार्ट होता है। तो पहले इसमें भी छोटा वाला सनरूफ आता था, बट यहाँ पे अब आपको पैनोरामिक सनरूफ इस गाड़ी में मिल जाता है। देख सकते हैं आपको कितना ह्यूज सनरूफ मिलता है, काफ़ी अच्छा व्यू बना देता है, काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया गया है ये सब चीज़ों में। और इंटीरियर तो नो डाउट इस गाड़ी का हमेशा से अच्छा था, अभी भी अच्छा है। यहाँ की बात कर लें तो आपको day night manual adjustable IRVM मिल जाता है। यहाँ पे आपको सनग्लास होल्डर मिल जाता है।
सनवाइजर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको टिकट होल्डर मिल जाता है और उधर आपको एक वैनिटी मिरर मिल जाता है, बस और कुछ नहीं, लाइट्स नहीं मिलते अभी भी। यहाँ की बात कर लें तो आपको सनग्लास होल्डर मिल जाता है और यहाँ पे आपको इसमें एलईडी में लैंप्स मिल जाते हैं पहले की तरह ही, कोई भी ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। आपको एक बार सनरूफ ओपन करके दिखाता हूँ कि कैसा है, तो आप देख सकते हैं कितना ओपन होता है। आपको एक बार ओपन करके दिखा दूँ पूरा, तो आप देख सकते हैं कितना ह्यूज सनरूफ कर दिया गया है इसका, पहले से कितना अच्छा डिफरेंस किया गया है। और ये पूरा वहाँ तक ओपन होता है, एक बार और हल्का सा, तो बस इतना ही ओपन होता है, मतलब फिर भी काफ़ी ज़्यादा पहले से स्पेस किया गया है ओपन होने का। पहले यहीं तक होता था ओपन, इतना ही सनरूफ ही होता था। इसको कर लेते हैं फटाक से बंद और आपको इधर दिखा दूँ। अब अब चलते हैं स्पेस के ऊपर, तो आप बात कर लेते हैं स्पेस की। तो स्पेस के मामले में कभी भी इस गाड़ी में कोई इशू नहीं था, काफ़ी स्पेशियस हमेशा से रही है ये गाड़ी। स्पेस के मामले में कभी भी इशू इस गाड़ी में नहीं रहा है, चाहे आगे की बात कर लें चाहे पीछे की बात कर लें। मैं बहुत सेल्टॉस चला चुका हूँ, काफ़ी मतलब दो साल से चला चुका हूँ, तो मेरे को पता है काफ़ी स्पेशियस गाड़ी है ये, कोई भी स्पेस में ज़्यादा वो नहीं है। इस वाले मॉडल में एक और चीज़ आपको दिखा दूँ कि यहाँ पे भी आपको एम्बिएंट लाइटिंग इस गाड़ी में मिल जाती है, यहाँ पे और यहाँ पे। यहाँ पे आपको साउंड मूड लैम्प मिल जाता है। ये किया का मतलब एक फीचर होता है जिसमें आपको सॉन्ग प्ले करने टाइम आप इसको चेंज होता रहता है कलर। आपको ढंग से एक बार जूम करके दिखा दूँ यहाँ पे एक बार, तो यहाँ पे आपको दिखा दूँ, ये आप अंदर चेंज भी कर सकते हैं यहाँ पे इंफोटेनमेंट स्क्रीन से। और आप यहाँ पे बात कर लें तो अंडर थाई सपोर्ट की, तो अंडर थाई सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा है, लेग रूम भी काफ़ी अच्छा है। स्पेस के मामले में कभी इस गाड़ी में इशू नहीं आया है, इवन वहाँ पे भी काफ़ी अच्छा स्पेस है। इधर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं पहले की तरह ही, और यहाँ पे आपको हैंड ब्रेक मिल जाता है। आर्मरेस्ट आपको सेम पहले की तरह मिलता है, कोई भी ज़्यादा चेंज नहीं आर्मरेस्ट में। और आर्मरेस्ट की स्पेस की बात कर लें तो वो भी सेम है, सिमिलर है, बस काफ़ी अच्छा स्पेस मिलता है इस गाड़ी के। ग्लव बॉक्स देख सकते हैं तो ग्लव बॉक्स में भी आपको काफ़ी अच्छा स्पेस मिलता है। स्पेस के मामले में और किसी भी मतलब आपको फील के मामले में, जो प्रीमियमनेस के मामले में अगर बात करेंगे तो इस वाले मॉडल से ही स्टार्ट हो जाता है और आपको काफ़ी प्रीमियम फील मिलता है। अब फटाफट चलते हैं पीछे की और आपको पीछे से दिखाता हूँ इस गाड़ी का कैसा व्यू आता है और बात कर लेते हैं पीछे आपको क्या क्या मिल जाता है इस गाड़ी में। सो कहता हूँ मैं पीछे पीछे से आप देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटीरियर इस गाड़ी में मिल जाता है, काफ़ी क्लासी इंटीरियर मिल जाता है, पूरा ब्लैक कलर का इंटीरियर जो कि पियानो ब्लैक के टच के साथ। यहाँ पे आपको पूरा व्हाइट के टच मिल जाता है ऊपर रूफ में। बात कर ले इधर तो आपको बड़ा सा पैनोरामिक सनरूफ अब इस गाड़ी में मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। गाड़ी को बहुत ही अच्छा और बहुत क्लासी बना चुका है इस समय के, मतलब इसी समय इसी वाले मॉडल से आपको सारे प्रीमियम फीचर्स मिल जाते हैं इस गाड़ी में। तो आप बताइएगा आपको कैसा लगा इसका बैक में भी बैठ के, चाहे फ्रंट की बात कर लें या बैक में बैठ के बात कर लें, इस गाड़ी का काफ़ी अच्छा इंटीरियर है, चाहे एक्सटीरियर हो इंटीरियर हो, काफ़ी क्लासी होता है। यहाँ की बात कर लेते हैं तो आपको बताता हूँ पीछे क्या क्या मिल जाता है। तो यहाँ पे आर्मरेस्ट के पीछे आपको दो एसी वेंट्स मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको अब नया ये है कि यहाँ पे पहले एक टाइप ए फास्ट चार्जर मिलता था, बट यहाँ पे अब आपको दो टाइप सी फास्ट चार्जर मिल जाता है। यहाँ कुछ स्पेस रखने मिल जाता है। हम पहले की तरह ही सेम वैसा ही है, हम का साइज बहुत नीचे है जिसकी वजह से बीच में बैठने वाले को काफ़ी कंफर्टेबल होता है, कोई भी इशू नहीं होता। इधर की बात कर लें सिटिंग की, तो बैठ के आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरी हाइट फाइव सिक्स है, काफ़ी अच्छा स्पेस रहता है इस गाड़ी में, काफ़ी स्पेशियस है। चाहे अंडर थाई सपोर्ट की बात करें, लेग रूम की बात करें, सब चीज़ आपको बहुत अच्छा मिलता है। इधर की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको सन ब्लाइंड्स इस वाले मॉडल से ही मिलता है, तो यहाँ पे आपको सन ब्लाइंड्स मिल जाता है दोनों तरफ गाड़ी में, इधर और उधर आपको दोनों साइड मिल जाते हैं सन ब्लाइंड्स, आपको दिखा दूँ, जो कि आपको मतलब धूप में काफ़ी हेल्प करता है पीछे वाले को। अब तो ऊपर सनरूफ आ गया है तो उसको मोस्टली लोग क्लोज रखेंगे, बट धूप के टाइम तो ये काफ़ी काम करता है, काफ़ी टेम्परेचर को कंट्रोल कर देता है, तो ये सब चीज़ें काफ़ी काम आती है गर्मियों में। यहाँ पे बात करें तो आपको सिल्वर की गार्निशिंग पहले की तरह ही मिलती है। ये वाला पार्ट आपको पीछे भी पहले बीच कलर में आता था, तो ये पूरा ब्लैक में आने लगा है। पावर विंडो मिल जाता है, पीछे भी आपको स्पीकर्स मिल जाते हैं इधर दोनों डोर्स पे, और बॉटल होल्डर यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो स्पेस की बात कर ली मैंने, पीछे आपको दिखा दिया। हैंडल बार की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे एक, दो और तीन हैंडल बार पहले की तरह पीछे मिल जाता है। और आपको अब दिखा दूँ, पहले आपको यहाँ पे एक लैंप्स मिलता था, मतलब जो रीडिंग लैंप्स होते हैं, बट अब यहाँ पे अब आपको दे दिए, क्योंकि बीच में आपको पेनोरामिक सनरूफ मिल जाता है इस गाड़ी में, तो अब आपको यहाँ पे और यहाँ पे दोनों साइड आपको लैंप्स दे दिए गए हैं गाड़ी में, जो कि काफ़ी अच्छा रात में आपको व्यू मिलेगा और एलईडी लैंप्स में काफ़ी अच्छा। पीछे आपको बात करें तो यहाँ पे आपको कोई भी एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं मिलता इस गाड़ी में, दोनों आपको ऐसे मिलता है। और यहाँ पे आपको कोई भी कप होल्डर्स एंड ऑल नहीं मिलते हैं, ना ही आपको आर्मरेस्ट मिलता है। ये सब सारी चीज़ें आपको टॉप इसके ऊपर वाले मॉडल्स में मिलती हैं। यहाँ की बात करें तो आपको थ्री पिन सीट बेल्ट इस गाड़ी में मिल जाता है। अब चलते हैं फटाफट से आगे की ओर, आपको बताता हूँ इस गाड़ी की प्राइसिंग एंड ऑल। ये था Kia Seltos HTK plus imt का रिव्यू मेरे साइड से। बात कर लेते हैं प्राइसिंग की, तो इस गाड़ी का एक्स शोरूम प्राइस है फिफ्टीन लाख रुपीस और ये आपको ऑन रोड मिल जाता है सेवनटीन पॉइंट सेवन सेवन, मतलब सेवनटीन लाख सेवेंटी सेवन थाउजेंड का। तो उस हिसाब से अगर बात करें तो इस गाड़ी का प्राइसिंग का तो थोड़ा हाई कर दिया गया है। बात करें तो पहले ही एक समय पे ये वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट हुआ करता था, बट अब के प्राइसिंग के हिसाब से देखा देखा जाए तो आपको एस टी एक्स जो मॉडल है उसमें आपको फ्रंट और बैक सब चीज़ से बाहर से भी आपको टॉप मॉडल वाले फीचर्स मिल जाते हैं, तो वो चीज़ें अब इसमें नहीं मिलती है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो अब ये वाला मॉडल उतना वैल्यू फॉर मनी नहीं रहा। तो 18 लैक्स में आपको एस टी एक्स पड़ता है, 1777 के ऑन रोड पे आपको ये मिलता है। तो मेरे हिसाब से इससे अच्छा आपके लिए रहेगा S T X manual petrol पे जाने का। बाकी आपकी अपनी मर्जी है। कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको कौन सा वाला वेरिएंट ज़्यादा पसंद है, एस टी एक्स पेट्रोल या फिर आपको H T K plus I M T. और वीडियो अच्छा लगा होगा तो please like comment subscribe to my channel. Till then take care, bye.